कैसे हो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा नाम है लालू और मेरे चैनल पे आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है, जिसका नाम है Lalu Naina Gyan. दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पास भी अपना सेंट्रल बैंक का अकाउंट है और आप चाहते हैं अपने मोबाइल से ही bank balance check करना, तो कैसे कर सकते हैं। देखिए, सेंट्रल बैंक का bank balance मोबाइल से चेक करने के लिए कई तरीका है, तो इसी में से आपको हम दो तीन तरीका जो है आपको हम बताने वाले हैं। देखिए, सबसे पहला क्या है कि आप अपने मोबाइल से एक नंबर डायल करके मिस कॉल जिसको कहा जाता है, मिस कॉल के थ्रू से भी अपना balance check कर सकते हैं। तो मिस कॉल का नंबर क्या है, चलिए हम आपको बताते हैं। देखिए दोस्तों, मिस कॉल का नंबर है nine triple five two four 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 four, यानी फोर जो है फोर बार है और टू। और जैसे आप इस पर कॉल लगा दीजिएगा, उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है, ये कॉल लग के ऑटोमेटिक ही कट जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ मैसेज आ चुका है, मेरा जो balance है वो दिख रहा है। लेकिन इसमें एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो ये जो है balance जो मिस कॉल जो आप करते हैं, एक बार में ये कॉल लगता नहीं है, आपको दो तीन बार कोशिश करना है। तो ये आसान तरीका हो गया कि इस नंबर से डायल करके आप जो है अपना balance check कर सकते हैं। लेकिन इसमें भी क्या है, आप balance तभी चेक कर सकते हैं जब एक बार जो है आप बैंक जाके अपने अकाउंट में मिस कॉल अलर्ट जारी करवा लीजिएगा। जाके बोलना है कि आप में सर मेरे अकाउंट में जो है मिस कॉल अलर्ट को आप अलर्ट चालू कर दीजिए, ताकि हम घर बैठे अपने मोबाइल से अपना balance check कर सकें। चलिए, पहला तरीका तो ये है। चलिए दूसरा तरीका बताते हैं। देखिए, दूसरा तरीका क्या है कि आप जो है अपना यूपीआई आई जो यूज करते होंगे, जैसे फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे, जो भी, उससे भी आप अपना balance check कर सकते हैं। तो उससे कैसे balance check किया जाता है, हम फिलहाल आपको एक चीज़ चलिए बताते हैं, बाकी बात आप सारा चीज़ आप खुद ही समझ जाइएगा। जैसे कि आपको हम अमेजॉन का बताते हैं, फ़ोनपे उनका भी सिंपल है, लेकिन हम आपको अमेजॉन का बताते हैं, या चलिए फ़ोनपे का ही बता देते हैं आपको। फ़ोनपे को ओपन करते हैं, अपना फिंगरप्रिंट देते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ जैसे आप पहला पेज आपका आएगा तो यहाँ देखिए मो-, टू मोबाइल नंबर है, टू बैंक यूपीआई आईडी है, टू सेल्फ अकाउंट है। लास्ट में देखिए चेक bank balance है, आपको इसके ऊपर में क्लिक करना है और यहाँ से आपका बैंक दिख जाएगा। यहाँ से दो बैंक होगा अगर लिंक तो दो बैंक, बैंक भी दिख जाएगा, लेकिन मेरा एक ही बैंक है सेंट्रल बैंक, तो हम इसके ऊपर में क्लिक करेंगे और उसके बाद थोड़ा सा वेट करेंगे, अपना यूपीआई आईडी डालेंगे। उसके बाद देखिए मेरा balance यहाँ से भी शो कर रहा है। तो ये दूसरा तरीका हो गया कि मेरा balance check करने का यूपीआई आईडी के थ्रू से। पहला तो आपको बता दिया मिस कॉल अलर्ट, तो दूसरा क्या है यूपीआई आईडी के थ्रू से भी आप अपना balance check कर सकते हैं। तीसरा तरीका क्या है, इससे भी आप अपना bank balance check कर सकते हैं, लेकिन साथ साथ यहाँ bank balance check करने के साथ साथ जो है आप पूरा हिस्ट्री ही आप वहाँ से देख सकते हैं। जैसे बैंक में पासबुक अप टू डेट कराते हैं, समझिए वो भी पासबुक ही अप टू डेट है, वहाँ से आप कोई भी लेन देन कितनों भी दिन का आप सारा देख सकते हैं। आपको फ़ायदा यही है। बैंक का ऐप है जिसका नाम है आप लिखिएगा सेंड एम पासबुक। चलिए हम आपको दिखा भी देते हैं। जैसे आप प्ले स्टोर में लिखिएगा, देखिए प्ले स्टोर में लिखते हैं, सर्च बार में आपको लिखना है cent, C E N T, cent M, देखिए सेंट एम पासबुक, तो central bank का आएगा, इसको डाउनलोड कर लेंगे। जब डाउनलोड कीजिएगा तो इसको ओपन करें। देखिए जब इसको ओपन कीजिएगा तो आपके सामने ऐसा पेज आएगा। तो यहाँ से आपको जो है कस्टमर आईडी मांगेगा। कस्टमर आईडी यानी आपका सीआईएफ नंबर, सीआईएफ नंबर और कस्टमर आईडी दोनों एक ही चीज़ है। तो अपना सीआईएफ नंबर डालिएगा, नहीं पता है तो एक बार बैंक से पता करके कहीं भी सेव करके रखिएगा। उसके बाद आप जो है अपने बैंक में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड किया है वही मोबाइल नंबर को यहाँ पर डालिएगा और प्रोसीड के ऊपर में क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा बैंक के थ्रू से, तो ओटीपी यहाँ जो लिखा हुआ है यूजर ओटीपी, तो यहाँ पे आप डाल दीजिएगा और प्रोसीड के ऊपर में क्लिक कीजिएगा, या ऑटोमेटिक ही हो जाता है। जैसे ओटीपी डालिएगा प्रोसीड ऑटोमेटिक ही ले लेगा। चलिए करके दिखाते हैं। उसके बाद आपको यहाँ से फोर डिजिट का एम पिन बोला जाएगा बनाने के लिए, तो कोई भी चार अंक का अपना एम पिन दो बार डाल के सबमिट के ऊपर में क्लिक कीजिएगा। उसके बाद देखिए आपको यहाँ लिखा आ जाएगा your M PIN has been updated successfully, your registered is complete, यानी आपका ये कंप्लीट हो गया है। अब इसको ओके कर ले। उसके बाद जैसे ओके कीजिएगा तो ये आपका देखिए इसको सेव बोल रहा है तो नहीं करना। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो जो आपका अकाउंट में नाम होगा वो लिखा हुआ जाएगा वेलकम, आपका जो भी नाम होगा वो आ जाएगा। आप जो है यहाँ से अपना फोर डिजिट का एम पिन जो बनाए थे डालना है। जब भी ओपन कीजिएगा तो आपको एम पिन डालने का बोला जाएगा तो ही ओपन होगा। लेकिन एम पिन अगर नहीं डालना चाहते हैं तो इसका एक और उपाय है कि फिंगरप्रिंट को आप इनेबल कर ले। जब भी अपना फिंगरप्रिंट लगाएंगे ये ऑन हो जाएगा, वो भी हम अभी आपको बताने वाले हैं। तो चलिए एक बार अपना, अपना जो एम पिन है वो डालते हैं। तो एम पिन डाल के यहाँ लॉगिन हो गया। लॉगिन होते के साथ आपका ऊपर में सारा नाम उम दिखेगा। उसके बाद आपको देखिए सबसे पहले तो आपको इसमें बहुत सारा चीज़ कर सकते हैं, देख सकते हैं, लेकिन इसका पूरा डिटेल वाला वीडियो मेरे चैनल पे जाके देख लीजिएगा, क्योंकि अभी जो हम बताने वाले सिर्फ बताने वाले कि आप बैलेंस कैसे चेक कर सकते हैं। बैलेंस के अलावा जो है थोड़ा ज़्यादा और भी आप लेन देन कैसे देख सकते हैं वही बताने वाले हैं। फुल इसका जानकारी अभी भी हम वीडियो बनाए हैं, एक दो दिन पहले ही जाके देखिएगा, उसमें सारा कुछ बताए हुए हैं। तो यहाँ दूसरे नंबर पे देखिए पासबुक लिखा हुआ, पासबुक के ऊपर में क्लिक करेंगे और यहाँ से आपका सेविंग है, इसके ऊपर में क्लिक करेंगे और यहाँ सेविंग अकाउंट के ऊपर में क्लिक कर देंगे। उसके बाद देखिए यहाँ से मेरा बैलेंस तो पता चलेगा ही चलेगा। बैलेंस के अलावा देखिए यहाँ बैलेंस तो मेरा पता चल ही रहा है कि कितना बैलेंस है, लेकिन यहाँ से पूरा हिस्ट्री ही पता चल रहा है कि कई महीना पीछे का भी सारा कुछ यहाँ से देखने को मिल रहा है कि कितना लेन देन किए, कितना सारा कुछ किए।
तो इस तरीक़ा से जो है आप अपना इस ऐप के मदद से आप अपना बैलेंस के अलावा भी जो है पूरा हिस्ट्री ही देख सकते हैं बैक डेट का। तो ये ही, ये भी बहुत अच्छा है। आपको हम तीनों तरीका बताए हैं, आपको जो अच्छा लगे आप उस तरीका का यूज करके अपना central bank का balance check कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको हम अच्छे से समझा सके हैं, लगता है कि आपको हम सही जानकारी दिए हैं और अच्छे से आपको समझा सके हैं। तो जाते हुए मेरे चैनल को लाइक comment Subscribe जरूर कीजिएगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मिलते हैं एक अच्छे वीडियो के साथ नेक्स्ट डे में। तब तक अपने सेहत का ख्याल रखिएगा। Tata bye bye.